है मामा ही अपने भगनी को लेके घर से फरार हो गया है। कितने साल की लड़की?
नहीं है। मेरे लड़की तेरह साल की थी, सिक्स में पढ़ाई।
तेरह साल की लड़की को सोचिए भगा के ले गया घर से।
तेरह
झाड़ू पोछा करके आप अपनी लड़की को पढ़ाती हैं।
पढ़ा रही थी, झाड़ू पोछा करके अपनी लड़की को हम पढ़ा रहे थे।
और एक दरिंदा आता है और लड़की को भगा के लेके चला जाता है। और तेरह साल की महज लड़की है और
वो वो भी तो यही समझी होगी कि मेरा भाई है, अपने भाई को घर में रखती थी। उसको क्या पता था कि मेरे भाई मेरे मेरे घर उजाड़ देगा। चल आज पच्चीस हाँ आज पच्चीस दिन हो गए एफ़ वगैरह हुआ है, अभी तक ले कुछ नहीं, प्रशासन भी लगी है।
एफआईआर वगैरह हुआ है?
हम डेली थाने में भी फ़ोन करते हैं, भी मेरे को धमकी वमकी देने लगे कि तेरे भाई को भी मार डालेंगे, दो साल के बाद तेरे को भी मार डालेंगे पूरा परिवार को।
तो ये
तेरे को जहाँ तक जाना है वहाँ तक जाते हमने कि तेरे पास पुलिस भी लगी है तो पुलिस मेरा कुछ नहीं उखाड़ेगी, पुलिस क्या करेगी, बीस दिन हो गया है।
हम्म। क्या है?
शादी भी कर
तेरह साल की लड़की से शादी भी कर लिया सोचिए।
तेरह साल के लड़की के साथ शादी भी कर लिया था, उसने लोग खुद गोली बंदूक से वो खेल रहे हैं, खुद लुटेरे हैं वो लोग, खुद आतंकवाद है वो लोग।
हम्म। हम्म।
तो मान लिया कि तेरह साल के लड़के के साथ वो तो गलत किया, गलत तो कर ही दिया है, बाकी क्या रखा होगा, उसने तो गलत कर ही दिया, जब शादी कर लिया है तो उसने छोड़ा होगा, मेरे
हम्म। और आठ महीने में वो सारा कांड कर दिया।
सा, सारा काम कर दिया, सब उथल पुथल कर दिया। हाँ।
हस्बैंड से बात नहीं की कि ऐसा ऐसा मामला हो गया है?
हस्बैंड क्या करेंगे आज, हस्बैंड हो रहते तो हम किसी के घर में झाड़ू पोछा करके तीन तीन बच्चे के पालन पोषण थोड़े ना हम करते। बोल रहे कि तुम चैनल पे वीडियो छोड़ रही है, तुम्हें जो करना है कर लो। हाँ धम
मतलब धमका रहा है। देखिए प्रेम प्रसंग का तमाम किस्सा आज तक आपने सुना होगा लेकिन यहाँ पर पूरा कहानी ही अलग है। मामा ही अपने भगनी को लेके घर से फरार हो गए हैं। हमारे साथ लड़की की माँ है और हम जानते हैं कि इनके साथ क्या क्या हुआ है। क्या हुआ है आपके साथ?
मेरे भाई का वो साला है, अभी आठ महीना हुआ है शादी का, उनके ऊपर पहले केस उस है तो वो पहले आके यहाँ उस, उस इस घर में छुप के रहता था, आठ दिन, दस दिन, चार दिन, पाँच दिन, क्योंकि पुलिस से तो फरार रहता था।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 आप लोग को ये बात पता था?
इस हम लोग का शादी के बाद ये चीज़ पता चला, शादी के बाद पता चला इस बारे में।
अच्छा। केस था आपके घर में आके छुपा था बाद में आपकी ही लड़की को लेके चला गया?
चला गया तो हमें तो नहीं लग रहा था कि ऐसा ये होगा। हमारे लड़की भी अभी छोटी थी, अगर बड़ी होती तो हम भी डरते कि चलो सियान लड़का आ रहा है, घर में कोई नहीं है।
कितने साल की लड़की?
मेरे लड़की तेरह साल की थी, सिक्स में पढ़ाई,
तेरह साल की लड़की को सोचिए भगा के ले गया घर से।
तेरह से तेरह साल की है, सिक्स में पढ़ रही थी वो।
हम्म।
हाँ।
तो कहाँ ले गया भगा के? कुछ बात बात हुआ है?
अब ये भी तो नहीं पता है कि कहाँ ले गया भगा के। आज से चार दिन पहले उसने फ़ोन करके मेरे को धमकी भी दिया था।
आप कहाँ थे?
माने उसको तो ये सब इक्कीस तारीख का ये कांड है, इक्कीस तारीख को तो हम तो यहाँ पे नहीं थे, हम तो बाहर थे, हम दिल्ली रहते हैं।
आप कहाँ रहते हैं? अच्छा तो आपको कैसे पता चला?
मेरे पिताजी ने फ़ोन किए थे कि ऐसा ऐसा कांड हो गया है, तो इक्कीस तारीख को कांड हुआ है, मैं हम बाईस तारीख को फ्लाइट से हम आए पटना से।
हम्म। अच्छा, क्या करती हैं आप?
हम तो दूसरे के घर में हम काम करते हैं, झाड़ू पोछा करते हैं।
हम्म।
इसी उसी लड़की से हम उम्मीद लगाए थे, उसी लड़की से उम्मीद लगा के बैठे कि
हम्म। मतलब झाड़ू पोछा करके आप अपनी लड़की को पढ़ाती हैं?
पढ़ा रही थी, झाड़ू पोछा करके अपनी लड़की को हम पढ़ा रहे थे कि हम पढ़ा के हमारे पास हमारे हमारे पास लड़का नहीं था, लड़की ये तीन थी, तो दो लड़की को तो हम नहीं पढ़ा पाए क्योंकि हमारे पास उस टाइम गरीबी था, हम रास्ता भी मुझे पता नहीं था कमाने खाने का, तो हम पढ़ सबसे छोटी लड़की थी।
हम्म। हस्बैंड क्या करते हैं आपके? हाँ। हम्म। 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 ये सबसे छोटी लड़की है।
हम दो तीनों माँ बेटी मिल के हम छोटी वाली लड़की को संघर्ष करके पढ़ाई लिखाई करा रहे थे कि चलो पढ़ा लिखाई कुछ इसको आगे दिल हम बढ़ाएँगे, लड़का नहीं है तो क्या हमारे लिए तो लड़की है, आगे चल के हमारे जीवन का ये सहारा ये बनेगी।
हम्म।
आजकल लड़का लड़की में
सोचिए, एक माँ और दो बहन बाहर में घर में झाड़ू पोछा करके काम करती हैं और छोटी बहन को घर में रख के पढ़ा रही थी और एक दरिंदा आता है और लड़की को भगा के लेके चला जाता है। और तेरह साल की महज लड़की है और तेरह साल की लड़की को वो कैसे ले गया? मतलब अफेयर अफेयर था?
कुछ नहीं था। अगर हमारे लड़की को हम मोबाइल दिए होते तब तो हम मुझे डर लगता कि अफेयर उफेयर था।
हाँ। तो हो सकता है ना कि वो एगो मोबाइल वोबाइल दे दिया होगा, वो छुपा के रखती होगी।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं था।
आप यहाँ पे रहती नहीं है तो आपको क्या पता है?
क्यों? मेरे पिताजी है, मेरे भौजाई भी घर में है, अगल बगल भी लोग हैं।
हाँ।
अगर मान के लड़की को चाल चलन अच्छा हो खराब होता है तो इस अगल बगल के लोग भी बताते कि लड़की के चाल चलन खराब है।
अच्छा एगो बात बताइए, ठीक है आप तो नहीं जानती, आप उनकी रिलेशन की है, उनकी बहन है घर में तो बहन तो जानती होंगी ना भाई के बारे में?
हाँ, बहन को पता था कि मेरा भाई कैसा है।
तो फिर वो गलत आदमी को काहे के लिए घर में रखी थी?
तो वो वो भी तो यही समझी होगी कि मेरा भाई है, अपने भाई को घर में रखती थी। उसको क्या पता था कि मेरे भाई मेरे मेरे घर उजाड़ देगा।
तो बहन से बात हो रहा है भाई का?
किसी से बातचीत नहीं हो रहा है क्योंकि सबके नंबर ब्लैक लिस्ट में इंस्टाग्राम फेसबुक से हर एक चीज़ से उसने ब्लॉक कर दिया अपने घर परिवार को।
तो लड़का कहाँ है अभी लड़की को लेके?
अभी यही तो पता अभी तक नहीं चला। आज पच्चीस हाँ, आज पच्चीस दिन हो गए, फायर वगैरह हुआ है, अभी तक ले कुछ नहीं।
एफआईआर वगैरह हुआ है?
प्रशासन भी लगी है। हम डेली थाने में भी फ़ोन करते हैं, बोलते हैं कि हम कर रहे हैं, काम कर रहे हैं।
तो आप कह रही हैं कि फोन करके हमको गाली वाली बकने लगा।
हाँ, आज चार दिन पहले उसने फ़ोन करके मेरे को उसका दोस्त के मोबाइल पर हमने एक बार किसी ने नंबर दिया था कि इस नंबर पर आप पता करो, तो हमने पता किया तो उस लड़का को हमने गाली वाली देने लगे कि तूने के क्यों अपने पास रखा, तेरे को हम पकड़वाएँगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो मेरे को गाली वाली देने लगा उसने, तो बोले कि रुक जा रुक जा, तेरे को हम बता रही हूँ।
हम्म।
फिर
तो काहे भाई आपसे का दुश्मनी है कि वो आपको बताएगा?
हाँ, फिर ग, फिर गणेश के पास कॉन्फ्रेंस करके मेरे को गणेश भी जो लड़का ले गया है मेरे भौजाई का भाई, उसने भी मेरे को धमकी वमकी देने लगे कि तेरे भाई को भी मार डालेंगे, दो साल के बाद भी तेरे को भी मार डालेंगे, पूरा परिवार को।
हाँ। हम्म। तो इतना बड़ा दुश्मनी आपसे काहे है भाई उनको?
हाँ हाँ, तेरे को जहाँ तक जाना है वहाँ तक जाते। हमने कि तेरे पास पुलिस भी लगी है, तो पुलिस मेरा कुछ नहीं उखाड़ेगी, पुलिस क्या करेगी, बीस दिन हो गया है, पुलिस में मेरे को खोज खोजी।
हम्म। हम्म। तो आप बता रही थी कि शादी वादी करके आपको फोटो वोटो भेज रहा है।
शादी भी कर लिया है, शादी भी कर
तेरह साल की लड़की से शादी भी कर लिया, सोचिए।
तेरह साल के लड़की के साथ शादी भी कर लिया था, उसने इंस्टाग्राम पे लगा दिया था, तो पूरे लोग देखे था, सब लोग स्क्रीन शॉट से फ़ोटो खींच खींच के चारों बगल उसको फ़ोटो भी फैला दिया कि शादी हम कर लिए।
हम्म।
तो इसीलिए न शादी किया है कि चलो शादी कर लेंगे तो ये
अच्छा तो लड़की एक बात बताइए, लड़का फ़ोन करके आपसे बात कर रहा है, लड़की भी आपसे बात-वात की है?
नहीं, एक ही दिन इतना दिन के बीच में उसका दोस्त के मोबाइल से बात हुआ है कि तुम बात आ लड़की से तो बातें अभी तक नहीं हुआ है।
हाँ। तो लड़की क्या बोली? लड़की? अच्छा।
लड़की से बातें नहीं हुआ है।
तो एक बात बताइए, लड़की शादी-वादी कर ली, साथ में खड़ा होके फ़ोटो-वोटो खिंचा रही है और पूरा स्टोरी वगैरह पे लग रहा है, तो ऐसा नहीं ना है कि कहीं लड़की का ही मन है उसके साथ रहने का?
फ़ोटो वोटो खिंचा रही वो नहीं जब वो लोग खुद गोली बंदूक से वो खेल रहे हैं खुद लुटेरे हैं वो लोग खुद आतंकवाद है वो लोग।
हुँ। हुँ।
तो मान लीजिए कि तेरह साल के लड़के के साथ हो तो, वो तो मान लीजिए कि अगर चार लोग अगर हमारे पास आ जाएगा तो हमसे भी कुछ अगर ज़बरदस्ती करे तो हम भी तो करने के लिए मजबूर हो जाएँगे।
हुँ। अच्छा, आपको डर है कि मतलब वो गोली बंदूक से डरा धमका के शादी-वादी किया है।
हाँ वो लड़की को हाँ हाँ वो वो
अच्छा, लड़की क्या बोल के गई थी घर से?
वो तो बोल के गई थी कि जा रहे हैं मामा के शादी के फ़ोटो लेने के लिए शादी के फ़ोटो के लिए।
अच्छा, तो आप लोग 13 साल की लड़की को भेज दी फ़ोटो लाने के लिए?
क्योंकि वो जाती थी एक माँ जाती थी वो मार्केट में जाती थी कभी कभार तो हम जाने कि जा रही है।
हुँ। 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 हुँ।
हम लोग को तो पता नहीं था कि ऐसा काम होगा।
और वो बीचे से उठा लिया उसको?
और पीछे से उसने उठा लिया है और उठा के फ़ोन भी कर दिया है बाईस तारीख को दिसंबर में।
हाँ। अच्छा, प्रशासन क्या कह रहा है?
प्रशासन तो बोल रहा है कि हम ढूंढ रहे हैं हम खोज रहे हैं।
कितना दिन हो गया?
आज पच्चीस दिन हो गया।
25 दिन हो गया लड़की को गए हुए?
हाँ अभी हाँ अभी तक ले कोई प्रशासन कुछ नहीं किया।
और मान लीजिए इतना लेट हो रहा है, आपकी लड़की के साथ कुछ गलत-वलत कर दिया तो फिर क्या होगा?
हाँ तो अब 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 गलत क्या गलत तो कर ही दिया है।
हुँ।
बाकी क्या रखा होगा? उसने तो गलत कर ही दिया। जब शादी कर लिया है तो उसने छोड़ा होगा मेरे लड़की को।
अच्छा, लड़की बताइए आपकी आपकी भाभी के अपने भाई हैं?
वो खुद रात दिन गांज अपना भाई है मेरे भाव मैं मेरे
अच्छा, तो आपकी भौजाई घर में बात-वात नहीं कर रही है अपने मायके में कि देखो मेरा भाई ऐसा काम कर दिया मेरे ससुराल में?
भा आज भाई भौजाई बोलती है कि हमारे घर तूने तुम लोग बर्बाद कर दिया।
हाँ। हाँ।
मेरे भौजाई बोली है अपनी माँ से कि हमारे पास फ़ोन वोन मत करना हमारे घर से तुम्हारा कोई रिश्ता रिलेशन नहीं होगा।
हुँ।
क्योंकि एक हित आता है दुख सुख में साथ देने के लिए।
नहीं तो आपका घर ही तबाह कर दिया।
हाँ अभी तो मैं अभी तो आठ महीना हुआ इक्कीस मई के शादी था।
कितने साल पहले शादी हुआ था आपके भाई का? और 8 महीने में वो सारा कांड कर दिया?
सा, सारा काम कर दिया सब उथल पुथल कर दिया।
देखिए, इनके हाथ में पूरा पेपर है जो ये एफआईआर वगैरह की है, तस्वीर वगैरह भी रखी है।
हाँ लड़के का तस्वीर है।
देखिए, लड़के का तस्वीर देखिए, यहाँ पे देखिए लड़के का तस्वीर है जिसमें वो बंदूक-वंदूक लेके ये देखिए लड़की और ये देखिए लड़के का ये तस्वीर है जिसमें ये बंदूक-वंदूक लेके पूरा फ़ोटो वगैरह खिंचवाई। देखने से भी लग रहा है कि रंगदार टाइप पे लड़का है। और लड़की का आधार कार्ड अगर आप देखिएगा ना तो 2009 का लड़की का डेट ऑफ बर्थ है। आप अगर आपसे मिलाइएगा तो 13 साल की लड़की है। 13 साल की लड़की को रिलेशन में लड़का अपनी ही बहन के घर आता है और उस बहन की भगिनी को ही घर से उठा के ले जाता है। अब इस मामले को आप अफेयर भी नहीं कह सकते हैं क्योंकि नाबालिग लड़की को क्या पता है कि प्यार मोहब्बत क्या होता है। और जहाँ तक ये कह रही है कि गोली बंदूक के साथ वो रहता है, तो हो सकता है, ऐसा कहा जा सकता है कि गोली बंदूक से उसे डरा धमका के शादी कर लिया। 13 साल की लड़की है और अभी उसको पता ही नहीं है कि लड़की कहाँ है, लड़का कहाँ रखा है लड़की को, लेकिन इस घर में आके रिश्तेदार बन के विश्वासघात कर दिया। अब क्या कहिएगा आप?
हम तो यही प्रशासन से कहेंगे, नेताओं लोग से कहेंगे ना कि हमारे लिए भी कुछ मदद कीजिए हमारे
अच्छा लड़की के पापा कहाँ हैं?
वो तो बाहर है।
क्या करते हैं?
वो भी काम करते हैं। हाँ।
अच्छा तो वो नहीं ढूंढ रहे हैं?
वो नहीं वो नहीं ढूंढ रहे हैं।
क्यों?
क्योंकि हम खुद अकेले हैं, नर्वस है इस टाइम में। मुझे खुद सब जब हमारा नहीं दिन खराब होता है तो सब तरह से खराब होता है, चारों बगल से खराब होता है।
मतलब वो भी आपके साथ नहीं रहते हैं? हम्म। तो हस्बैंड से बात नहीं की कि ऐसा ऐसा मामला हो गया है?
हस्बैंड क्या करेंगे? आज हस्बैंड हो रहते तो हम किसी के घर में झाड़ू पोछा करके तीन तीन बच्चे के पालन पोषण थोड़े ना हम करते। ज़िंदगी में इतना संघर्ष थोड़े ना हम करते, अगर हमारे पीछे कोई साथ देने वाला होता तो।
देखिए ये माँ है, घर में झाड़ू पोछा करके बच्चियों को पाल रही हैं और देखिए ये दरिंदा कैसा आदमी है कि तेरह साल की बच्ची को भी नहीं छोड़ा और उसको उठा के घर से ले गया। वो लड़की को कहाँ रखा है कुछ भी अता पता नहीं है और कॉल करके इनको ही ब्लैकमेल कर रहा है कि तुम्हारी लड़की को मार देंगे, पैसा वैसा भी मांग रहा है।
पैसा नहीं मांग रहा है। एक और हम चैनल पे वीडियो छोड़े थे तो उसमें बोल रहे कि तुम चैनल पे वीडियो छोड़ रही है, तुम्हें जो करना है कर लो।
हाँ।
हाँ धम हाँ हाँ कि मीडिया से भी तुम बात मत करो, तुम्हें जहाँ तक जाना है वहाँ तक जाओ, हमारा कोई कुछ नहीं उखाड़ पाएगा।
मतलब धमका रहा है कि मीडिया से भी बात मत करो। बाकी देखिए इस माँ को न्याय तो मिलना चाहिए, इतना संघर्ष करके अपनी बच्ची को पाल रही हैं और वो रिलेशन को भी रिलेशन नहीं समझा, रिश्ते को भी वो एकदम बदनाम कर दिया, मामा लगेगा वो रिश्ता में और भगनी को ही भगा के ले गया। अगर ऐसी ऐसी कहानियां आप लोगों के बीच में आएंगी तो किसी को भी घर में रखने पर भरोसा नहीं होगा, चाहे वो कितना भी करीब का रिश्तेदार हो। आपके घर में अगर बेटी होगी तो रखने पे एकदम भरोसा नहीं होगा कि कल को कौन मेरी बेटी के साथ क्या कर दे, ये किसी पर भरोसा नहीं होगा। देखिए ये माँ हाथ जोड़ के खड़ी है और सबसे कह रही है कि कोई तो मेरी बेटी को ढूंढ के ला दे मेरे सामने। 25 दिन हो गया लड़की को घर से गए हुए, वो लड़का ले गया घर से, लेकिन अभी तक बच्ची का कोई अता पता नहीं। अगर किसी के थ्रू भी मैं तस्वीर लगा दूंगी वीडियो में, अगर किसी के थ्रू भी अगर दिखे तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में आके ज़रूर बता दीजिएगा कि ये व्यक्ति यहाँ पर हमें दिखा है। धन्यवाद।